हेलो मित्रों, welcome to our channel StudyOntrack। आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल StudyONtrack में हार्दिक स्वागत है। आज का हमारा विषय है प्राचीन भारत के कुछ महत्वपूर्ण बिंदु के अंतर्गत प्रागैतिहासिक काल। हमने आज का जो टॉपिक लिया हुआ है वो हमारा टॉपिक है प्रागैतिहासिक काल। प्रागैतिहासिक काल एक अलिखित अलिखित लिपि इसकी स्पष्ट न होने के कारण यह एक अपठित काल रहा है। यह खुदाई के दौरान प्राप्त हुई वस्तुओं के आधार पर, सामग्री के आधार पर हम इसे काफी हद तक स्पष्ट करते हैं। आज का जो हमारा सेशन है यह वन लाइनर होगा। यहाँ पे हम वन लाइनर प्रश्नों का अध्ययन करेंगे। कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्नों को करने का, सीखने का कोशिश करेंगे। ऐसे प्रश्नों का संकलन लाया गया है जो कि हमारे आने वाले परीक्षाओं में हमारे लिए उपयोगी साबित हों। चलिए शुरू करते हैं। भारत में प्रथम पूरा पाषाण उपकरण की खोज किसने की थी? तो इसका हमारा सही उत्तर है रॉबर्ट्स ब्रूस फुट ने। कोपेनहेगन संग्रहालय की सामग्री को पाषाण, कांस्य और लौह युग का त्रियुगीन विभाजन किसने किया था? थॉमसन ने। भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के प्राचीनतम प्रमाण कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो यह आपके लहुरादेव संत कबीर नगर जो कि उत्तर प्रदेश में है, वहां से आपके कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। पशुपालन के साक्ष्य सर्वप्रथम कहाँ से मिलते हैं? तो मध्य पाषाण काल के आदमगढ़ से मिलता है। मानव कंकाल के साथ कुत्ते के कंकाल का, मानव कंकाल के साथ कुत्ते के कंकाल का शवाधान यानी एक ही शव में, एक ही कब्र में मानव के साथ कुत्ते का भी कंकाल मिला है, वह किस स्थल से मिला है? तो आपके बुर्जहोम कश्मीर से मिला हुआ है। भारत में मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य कहाँ से मिलता है? भारत में मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य कहाँ से मिलता है? तो नर्मदा घाटी से मिलता है। प्राचीनतम स्थायी जीवन के साक्ष्य कहाँ से मिलते हैं? तो ये आपके मेहरगढ़ से मिलता है। मध्य पाषाण काल में हड्डी के उपकरण तथा हड्डी से निर्मित आभूषण किस स्थल से प्राप्त हुए हैं? तो यह है आपके महदहा सरायनाहर से।
गैरिक मृदभांड पात्र ओसीपी का नामकरण कहाँ हुआ था? तो हस्तिनापुर में। खाद्यान्नों की कृषि सर्वप्रथम कब प्रारंभ की गई थी? तो नवपाषाण काल में। खाद्यान्नों की कृषि सर्वप्रथम नवपाषाण काल में प्रारंभ की गई। एक ही कब्र से तीन मानव कंकाल कहाँ से प्राप्त हुए हैं? दमदमा से। यानी एक कब्र में तीन लोगों को एक साथ दफनाया गया था, तो वहां से तीन कंकाल की प्राप्ति हुई है और दमदमा से हुआ है। मानव द्वारा सर्वप्रथम प्रयुक्त अनाज कौन सा था? तो था आपका जौ। जौ, ठीक। चारकोलिथ युग किसे कहा जाता था? ताम्रपाषाण युग को चारकोलिथ युग कहा जाता था। वह पूरा स्थल कौन सा था जहां से पाषाण संस्कृति से लेकर हड़प्पा सभ्यता तक के सांस्कृतिक अवशेष प्राप्त हुए हैं? तो वह है आपका मेहरगढ़। मानव द्वारा सर्वप्रथम उपयोग में लाई जाने वाली धातु कौन सी थी? तो है आपका तांबा। इतिहास के पिता, फादर ऑफ हिस्ट्री की उपाधि किसे दी गई है? हेरोडोटस को। सर्वाधिक मानव कंकाल कहाँ से मिले हैं? तो यह आपका लखहिया विंध्य क्षेत्र, विंध्य क्षेत्र के लखहिया नामक स्थान से सर्वाधिक मानव कंकाल की प्राप्ति हुई है। गर्त आवास वाले घर के साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो आपके बुर्ज होम कश्मीर से जमीन के नीचे गर्त आवास के घरों के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। राख का टीला किस नवपाषाणिक स्थल से संबंधित है? तो यह है आपका संगन, कल्लू, पिकलीहल और उतनूर से संबंधित है। ठीक। आरंभिक पुरापाषाण युग के किस शिलाश्रय से सर्वाधिक चित्र प्राप्त हुए हैं? आरंभिक पुरापाषाण युग के किस शिलाश्रय से सर्वाधिक चित्र प्राप्त हुए हैं? तो भीमबेटका, जो कि आपके नर्मदा घाटी पर स्थित है। नौदा टोली कहाँ अवस्थित है? इसका उत्खनन किसने करवाया था? तो नौदा टोली आपका मध्य प्रदेश में स्थित है। इसका उत्खनन एच डी शंकलिया ने करवाया था। भारतीय पुरातत्व के प्रथम सर्वेक्षण महानिदेशक कौन थे? प्रथम सर्वेक्षण महानिदेशक कौन थे? तो जॉन मार्शल। वृहद पाषाण या मेगालिथ स्मारकों की पहचान किस रूप में की गई है? मृतक को दफनाने के स्थान के रूप में बृहद पाषाण या मेगालिथ स्मारकों की पहचान की गई है।
राष्ट्रीय मानव संग्रहालय कहाँ स्थित है? तो राष्ट्रीय मानव संग्रहालय आपका भोपाल मध्य प्रदेश में स्थित है। ताम्र पाषाण काल में महाराष्ट्र के लोग मृतकों को घर के फर्श के नीचे कैसे दफनाते थे? तो उत्तर से दक्षिण की तरफ, और आज भी उत्तर से दक्षिण की तरफ ही ज़्यादातर हमारे जो भी क्रियाकर्म हैं मृतकों के साथ वो किए जाते हैं। हड्डी निर्मित मातृदेवी की प्रतिमा कहाँ से प्राप्त हुई है? तो यह है लोहंदा नाला क्षेत्र, वेलन घाटी, जो कि आपके वर्तमान उत्तर प्रदेश में स्थित है। वहां से हड्डी निर्मित मातृदेवी की प्रतिमा, हड्डी से बनी मातृदेवी की प्रतिमा प्राप्त हुई है। मध्य पुरा पाषाण काल को और किस संस्कृत के नाम से जाना जाता है? तो उसे फलक संस्कृत भी कहते हैं। ठीक, फलक संस्कृत भी कहते हैं। चौदह मानव कंकाल, चौदह मानव कंकाल कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो यह लंघनाज गुजरात से प्राप्त हुए हैं। ठीक है, मेहरगढ़ से गेहूं के साक्ष्य लगभग कितने ईसा पूर्व प्राप्त हुआ है? तो सात हजार ईसा पूर्व आपका मेहरगढ़ से गेहूं के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं और मेहरगढ़ से स्थायी जीवन के साक्ष्य आठ हजार ईसा पूर्व प्राप्त होते हैं। पुस्तकें हाथ से लिखी होने के कारण क्या कहलाती थीं? ऐसी पुस्तकें जो हाथ से लिखी जाती थीं उसे पांडुलिपि कहते थे। उच्च पुरापाषाण काल के उपकरण क्या-क्या थे? ठीक है, तो उच्च पुरापाषाण पुरापाषाण काल में तक्षणी तथा खुरचनी नामक उपकरण हुआ करते थे। पूर्व पास पूरा पाषाण काल के उपकरण में क्या-क्या थे? तो क्रोड उपकरण थे, जिसमें हस्तकुठार, खंडक और विदारणी जैसे उपकरण होते थे। नवपाषाण काल में किसके साक्ष्य प्राप्त हुए हैं? तो नवपाषाण काल में आपके कृषि एवं पशुपालन के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। आग का सर्वप्रथम प्रयोग कब किया गया? तो आग का सर्वप्रथम प्रयोग नवपाषाण युग में किया गया। तो आज इतना ही मित्रों, आगे हम नए प्रश्नों के साथ, नए टॉपिक के साथ ऐसे ही वीडियो आपको प्रोवाइड कराते रहेंगे। उम्मीद करते हैं कि आपको आज का वीडियो अच्छा आया, पसंद आया है, अच्छा लगा।
आप अपने मित्रों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्नों के संकलन आपके मित्रों के साथ भी शेयर हो सके और सबको परीक्षा में इसका अच्छा फायदा मिल सके। आप हमारे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हमारी नोटिफिकेशन आपको प्राप्त होती रहे। और हमारे और भी वीडियो को देखने के लिए हमारे प्लेलिस्ट में जाकर आप वहां से और भी विषयों के वीडियो और भी पेपर एनालिसिस आप देख सकते हैं। धन्यवाद।